अद्धिक्षा इस वर्ष बर्साद जादा होने के कारण भहुत सारे इसे मकान है जो गिरने की विवस्ता में है और भहुत सारे इसे सिंगल बेडरूम होजस है जो भहुती बुरी कंडिशन में है 1984-1992 में वो समय पर सिंगल बेडरूम बनाए गये थे राजिव ग्रोव कुलपा अमबेटकर आवास योजना के तहद मेरी विधान सबा में चंदरकिरन बस्ती, गौली वाड़ा, सितला माता टेम्पल सोरंडिंग, अमबेटकर नगर लगभग 330 मकाने ऐसे हैं जो सिंगल बेडरूम है जो कभी भी गिरने गिर सकते हैं अद्धिक्षा तो आपके माध्यम से हमारे मुनसिपल मिनिस्टर जी को मैं आज ये रिक्वेश्ट करना चाहूँगा कि तुरंट आप एक टीम को इन मकानों के सर्वे के लिए आप भेजे, निरक्षन के लिए भेजे कि कितने ऐसे मकान हैं जो कभी भी गिर सकते हैं क्योंकि बहुत सारे से गरीब परिवार है अकर मकान गिरिंगे तो जानमाल का नुकसान हो सकता है अद्धिक्षा ये मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा हमारे मुनसिपल मिनिस्टर इसे 37 अद्धिक्षा एक मिनिट अद्धिक्षा आप हर एक को समय देते तो मुझे भी 31 सेकंड का ज़्यादा समय देना चाहिए जो राजिस्तान का इश्यू है औरेडी वेक्ती अरेस्ट है अद्धिक्षा आप अगले को बोलने का समय दे रहे अद्धिक्षा तो हमें भी बोलना देना चाहिए ने प्लीज मिनिस्टर गाराथ स्पीकर सर स्पीकर सर एकड़ एकड़ाई ते इनलू बड़पोत ने हो ने बिल्कुल बोलिए बिल्कुल बोलिए सर if you want to give sir you can give sir it's up to you sir मागे अब्बेंतर ने sir मीष्णो sir your decision sir he is nowhere concerned okay sir speaker sir इपड़ बार चेपेरू वर्षा कालम अकड़ाई इनलू बड़तु नाई every year we are proactively doing it sir रेपु चर्चकुड आउंधी पट्टन प्रगती पल्ले प्रगती कल discussion भी है आप शामीलो जाओ discussion में जो पूछनेया पूछिए पड़ि सत्थ एतो पक्का बोलूँगा में I have always taken proactive, preemptive measure मतलब वर्षा कलम राकम हुंदे प्रनालिक बद्धंगा एकड़ एकड़ एकड़ाई ताटल कूल पोई इनलुन ने हो मार्क शेशानले केली काली जेएंची वालनु थरलिस्तुनम एकड़नन दब्बन वर्षालू regular का बड़ड़ाँ वाल्ला frequent का बड़ड़ाँ वाल्ला वर्सगा आइधार रोल बड़ड़ाँ वालेकड़नन आ गोडललु वीक आइपई पड़िपोई इंटे इनन वहका संगतन जरी इंदी अटलांट येवन उन्ट अकड़ाँ कर आइसलेटेट जरूत रूट रूट चुकानी चाला प्रुवाट्टिवगा मुनसपल डिपार्ट्मेंट गानी पंचायत राज डिपार्ट्मेंट गानी गवरोव मुख्यमत्रिगारे आदेशम में रखू प्रती समच्रम मौनसून कंटे मून अला मुंदन चे आप आनी चेस्तमू एकड़न न प्रत्यकंगा मिर गोशामाल लगानी उनको काड़ागानी हटांट इश्यू उन्टे ना कियेंडी चेस्तमू इस वर्ष बरसाद ज्यादा होने के कारण भहुत सारे ऐसे मकान है जो गिरने की विवस्ता में है और भहुत सारे ऐसे सिंगल बेडरूम होजस है जो भहुती बुरी कंडिशन में है 1984-1992 में वो समय पर सिंगल बेडरूम बनाए गय थे राजिव ग्रोवा ग्रोवकुलपा अमबेटकर आवास योजना के तहट मेरी विधान सबा में चंदरकिरन बस्ती गौली वाडा सितला माता टेंपल सोरंडिंग अमबेटकर नगर लगबग 330 मकाने ऐसे हैं जो सिंगल बेडरूम है जो कभी भी गिरने गिर सकते हैं अद्धिक्षा तो आपके माध्यम से हमारे मुनस्पल मिनिस्टर जी को मैं आज ये रिक्वेश्ट करना चाहूँगा कि तुरंत आप एक टीम को इन मकानों के सर्वे के लिए आप भेजे निरक्षन के लिए भेजे कि कितने ऐसे मकान है जो कभी भी गिर सकते क्योंकि बहुत सारे से गरीब परिवार है अकर मकान गिरिंगे तो जानमाल का नुकसान हो सकता है अद्धिक्षा ये मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगा हमारे मुनसिपल मिनिस्टर जिसे 37 अद्धिक्षा एक मिनट अद्धिक्षा आप हर एक को समय देते तो मुझे भी 31 सेकंड का जादा समय देना चाहिए जो राजिस्तान का इश्यू है औरेडी वेक्ती अरेष्ट है उसकी मेंट ने ने आप देखो जब आप अगले को बोलने का समय दे रहे अद्धिक्षा तो हमी भी बोलना देना चाहिए ने प्लीज मिनिस्टर गारा स्पीकर सर स्पीकर सर एकड़ एकड़ एकड़ा हिते सर्मीष्णों सर, यहार दिस्टर गुड़ा हुंदी पट्टन प्रगती पल्ले प्रगती कल दिसकेशन भी है आप शामीलो जाओ दिसकेशन में जो पूछनेया पूछिए पड़ि सत ए तो पक्का बोलूँगा में I have always taken proactive, preemptive measure मतलब वर्षा कलम राकम उन्दे प्रनालिक बद्धंगा एकड़ एकड़ा हिते आटल कूल पोई इनलुण यहो मार्क शेश्यानले केली काली जेएंची वालनु थरलिस्तुन नम एकड़न दब्बन वर्षालु regular का बड़ड़म वल्ला frequent का बड़ड़म वल्ला वर्सगा आइधार रोल बड़ड़म वलेकड़न आ गोडलु वीक आइपई पड़िपोई इन्टे निन्न वक संगटन जरीइंदी अटलांटी एवन उन्ट अकड़ा कर आइसुलेटेड़ का जरूत रूद उन्टच्चुकानी चाला प्रुवाक्टिवगा मुनस्पल डिपार्ट्मेंट गानी पंचायत राज डिपार्ट्मेंट गानी गवरोव मुख्यमत्रिगारे आदेशम मेरकू प्रती समत्स्रम मौन्सून कंटे मूनलल मुंदुन निन्चे आपनी चेस्तमू यकडन्न प्रत्तेकंगा मिर गोशामाल लगानी उनको काडगानी अट्ला इश्यू उन्टे ना की एंडी चेस्तमू तो रेंडो इश्यू मिर जेप्पेदे I leave it to speaker sir's description Thank you sir